हेलो फ्रेंट्स आज हम आए हैं बोर्सत और यहां का जो चाय बार है वो बहुत ही ज़्यादा फेमस है चाय सभी जगा मिलते ही लेकिन यहां की जो फ्लेवर वाली चाय वो आपको कहीं पे पीने नहीं मिलेगी यहां कम से कम चाय के 8 फ्लेवर मिल जाते हैं और सभी फ्लेवर एकदम यूनिक हैं तो चलिए हम पी के देख लेते हैं कि यहाँ के जो फ्लेवर्स वाली चाय वो कैसी है कि अभी चाय पुल्ड़ बार के अंदर हमारे साथ है रिपिंट्राइब हम इनसे पुछे नहीं कि यहाँ कि अपने टाइप की और राइटी में चाय मिलती है तो अभी शुटाइब हम ने बहुत चिना आपके चाय पुल्ड़ पार के लिए तो अबने तो इस अबने तो स्थाट किये है चाय को सब्लेगर मिलए तो इस पेशल क्या है अबतरा श्वेशा जुटाइब हो फुल्ड़ अबर आट पिर में चाय आपके चाय आपके अदरा तो अच्छाय आप्र हों को टौटिए आपार्चाइए आपर हों किसमे नहीं है तो के स्टाट में आप दाने गान हों किरिखे देना हुआ हो हुआ है हम रों ओंड सेके लाओ सुगर किसके फ्लेवर की चाह अब है आपी कोंसा फ्लेवर किना ने पार है झाल, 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 झाल तो हमारी यहां पर यह चाय चॉकलेट चाय रेडी हो चुकी है तो देखते हैं पीके किस तरीके का स्वाद आ रहा है इसका तो पिला ही हमें तो यह जो है कुलड में हमें दे रहे हैं बहुत ही मज़ा आता है इस तरह की मिट्टी के कुलड में चाय पीने का तो अपर सभी आपने क्या डाल रहे हो आप चॉकलेट पाउडर है यह अपने अपने अड़ कर दिया उसके अंदर और यह जो आपने डाला है चॉकलेट सिर्फ यह कुछ आपने नया किया है अचाज से गार्निशिंग हो जाती है स्टिक भी आपने वुट की यूज कर रहे हो लकडी की तो फ्रेंड्स हमारी यहां पर चॉकलेट वाली कुलड की चाय आ चुके तो मैं एक बार इसको पीके रहता हूं कि यहां पर किस तरीके का टेस्ट आ रहा है कि मैं फर्स्ट टाइम इस तरीकी की जो चाय वो पी रहा ह तो जोने थोड़ा से में इसको मिक्स कर लेता हूं जबर्दस टेस्ट आ रहा है चोकलेट का जो फ्लेवर है वो भी एक दब इन्हों जो एड़ किया उससे और भी ज्यादा यह टेस्टी लग रहा है साथ पे जो कुलड़ है उसका टेस्ट बतलब समझ लिएगा आप नॉर तो विपिन भाई अगर किसे को यहां पर आना है तो उसका क्या अड्रेस है एफ 13 सान आरोमा कॉंप्लेक्स अपोजी सुर्य मंदर के सामने अपोजी तो यह एड्रेस आपने सोनी लिया है तो जब भी आप बोरसद आये तो यहां पर जरूर विजिट कीजिए